दोस्तों, एक सुनसान रास्ता जिस पर से जब भी कोई गुजरता तो उसे दो प्रेमी जोड़े की लाश पेड़ से लटकती दिखाई पड़ती है। यह एक गांव की सच्ची घटना है। मैंने बहुत जांच पड़ताल की, कई लोगों से मैंने पूछताछ की है, कई लोगों से इसकी कहानी सुनी है। मैं इसीलिए आपको यह कहानी सुनाने जा रहा हूं। यह एक गांव की कहानी है। पहली घटना सोनू के साथ घटी थी। सोनू शहर में किसी काम से गया हुआ था। काम कराते कराते काफी रात हो चुकी थी। वह घर लौट रहा था और एक गांव जाने का सिर्फ एक ही रास्ता है और वो भी सुनसान रास्ता है। उस रास्ते पर कोई जल्दी रात में नहीं जाते हैं और सुनसान सड़क है। एक ही रास्ता, गांव में पगडंडी हुआ करती है और पेड़ पौधे बहुत हुआ करते हैं। सो सोनू को रात काफी हो चुकी थी और वह घर लौट रहा था, परंतु वह मस्ती में था और गाना गुनगुनाता हुआ घर चला आ रहा था। तभी एकाएक पायल की छन-छन की आवाज हुई। रात काफी थी, सोनू डर गया और रुक गया। छन-छन की आवाज अगर पायल की रात में होती है तो सोनू समझ गया कि कुछ ना कुछ तो गड़बड़ है यहाँ पे। वह नजरें इधर उधर दौड़ाने लगा, पर खामोश अंधेरा, घुप, कुछ दिखाई नहीं पड़ रहा था। परंतु उसे इसी अंधेरे में एक साया दिखाई पड़ा जो सफेद लिबास ओढ़े एक पेड़ से निकलकर दूसरे पेड़ में समा गई। अब सोनू के पूरे शरीर में सरसराहट सी होने लगी। वह सोच रहा था, अब मैं क्या करूं। उसे याद आई कि उसे हनुमान चालीसा की कुछ पंक्तियां याद है। बस उसने मन में हनुमान चालीसा पढ़ना शुरू कर दिया और घर की तरफ दौड़ लगा दी। सोनू घर तो पहुंच गया, पर दो दिन तक उसे काफी बुखार रहा और बुखार में वह तड़पता रहा। यह कहानी मैंने सोनू से पता की, सोनू ने मुझे यह कहानी बताई। फिर मैंने गांव वालों से इस कहानी के बारे में जानकारी हासिल की तो गांव वालों ने जो कहानी मुझे सुनाई वो काफी मिलती जुलती कहानी थी। गांव वालों का कहना था कि गांव में प्यार करना एक सजा के बराबर है। गांव में कोई प्यार एक दूसरे से नहीं कर सकते हैं। लड़का लड़की अगर अल, अलग कास्ट के हो तो बिल्कुल नहीं। ऐसे ही एक लड़का लड़की आपस में प्रेम करते थे, परंतु दोनों के घर वाले इसके खिलाफ थे। दोनों अलग कास्ट के थे, घर वाले उनके खिलाफ थे। ये बात दोनों जानते थे कि उनका मिलन कभी हो नहीं सकता है, इसीलिए उन दोनों ने एक पेड़ से फांसी लगा ली, खुदकुशी कर ली। तब से इस पेड़ के आसपास ऐसी घटनाएं घटती रहती है, पैरानॉर्मल एक्टिविटी होती रहती है, भूत प्रेत लोगों को दिखते रहते हैं। कभी-कभी दोनों लड़के की लाश पेड़ से लटकती दिखाई पड़ती है। इस चीज के कारण कई सारे लोग उस रास्ते से जाने से डरते हैं और जाते भी हैं तो कभी-कभी दो या तीन जन साथ में जाते हैं, अकेले कोई जाना नहीं चाहता है। और कभी अगर देर हो जाए शहर जाने के कारण तो रात में आने से भी घबराते हैं।
और ससराहट की आवाज, डर, ऐसी कई घटनाएं वहां होती है। मैंने भी कोशिश नहीं की कि यहाँ जाकर मैं इसकी जांच पड़ताल करूं, लेकिन मैं कोशिश करूंगा। मैं किसी तांत्रिक से मिलने की कोशिश कर रहा हूं और जब भी मैं इसमें कामयाब होऊंगा तो मैं उसे ले जाकर और वहां पर पैरानॉर्मल एक्टिविटी की जानकारी हासिल करूंगा। अगर कहानी अच्छी लगी, वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें अपने मित्रों के साथ, ताकि मेरी कहानी और लोग जान सकें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकें और मेरा चैनल और आगे जाए। मैं इसके विषय में और जानकारी हासिल करूं, क्या भूत होते हैं, क्या पैरानॉर्मल एक्टिविटी की घटनाएं घटती है, क्या जिनके साथ ये घटनाएं घटती है उनका बिहेवियर कैसा होता है। तो अगली वीडियो में मैं और जानकारी आपके लिए लेकर आऊंगा। तब तक के लिए।